इसे सरकार की खुली छूट माने या लापरवाही की जिले में नियम विरुद्ध खनन कार्य पर कोई टोक नहीं है। राजस्थान हाईकोर्ट ने वर्ष 2004 में प्राकृतिक जल स्रोत, नदी नाले, सड़क आदि के मूल स्वरूप को बरकरार रखने के लिए फैसला सुनाया और इन आदेशों की सख्ती से पालना कराने के निर्देश दिए। लेकिन खनन लीज की पर्यावरण स्वीकृति जारी करने में ही इन आदेशों का खुला उल्लंघन किया गया। सूचना के अधिकारी के तहत प्राप्त जानकारी में अलवर जिले के तिलवाड़, तिलवाड़ी खो, पालपुर, दूदूपुरी सहित अनेक स्थानों पर पूर्व में खनन पट्टों के लिए जारी पर्यावरणीय स्वीकृति में हाईकोर्ट ने आदेशों का पालना होना नहीं पाया गया है। खनन लीज के लिए पर्यावरणीय स्वीकृति जरूरी है। जिले के टहला क्षेत्र में मार्बल के अकूत भंडार है। यहाँ तिलवाड़, तिलवड़ी, मल्लाना आदि क्षेत्रों में वर्ष 2016 में खनन लीज के लिए पर्यावरणीय स्वीकृति जारी की गई है। इस दौरान जारी कई पर्यावरणीय स्वीकृति में राजस्थान हाईकोर्ट के आदेश अनुसार नाले, सड़क आदि से 45 मीटर दूरी छोड़कर ही स्वीकृति जारी की जा सकती है, लेकिन यहाँ इन आदेशों की पूर्ण पालना नहीं हो पाई है। यह है हाईकोर्ट का फैसला। राजस्थान हाईकोर्ट ने 2 अगस्त 2004 में अब्दुल रहमान बनाम स्टेट ऑफ राजस्थान मामले में आदेश दिए कि 15 अगस्त उन्नीस में नदी नालों और जल स्रोतों के कैचमेंट एरिया, सड़क आदि की पुरानी स्थिति बहाल की जाए। इसके लिए नदी नाले, सड़क आदि से 45 मीटर छोड़कर ही किसी प्रकार की कोई अनुमति देने का प्रावधान है। यानी नदी नालों, जल स्रोतों के कैचमेंट एरिया तथा स्वच्छंद आवागमन के लिए सड़क आदि पर किया गया किसी भी प्रकार का अतिक्रमण या संचालित गतिविधियों को बंद करा पुरानी स्थिति बहाल की जाए। सूचना के अधिकार से प्राप्त जानकारी में खुलासा हुआ कि राजगढ़ तहसील क्षेत्र में तिलवाड़ी ग्राम में गैर मुमकिन नाला के कैचमेंट एवं सड़क एरिया में खनन पट्टे के लिए वर्ष 2016 में पर्यावरणीय स्वीकृति जारी की गई, जबकि राजस्थान हाई कोर्ट के आदेश अनुसार नाले के कैचमेंट एरिया व सड़क की पुरानी स्थिति में बदलाव नहीं किया जा सकता।